यहां दी गई जानकारी जियोतिश पर आधारित है तथा केवल सूचनक ले दी जा रही है TV9 Digital इसकी पुष्टी नहीं करता है यहां बताए गए किसी भी उपाय को करने से पहले संबंधित विशय के एक्सपर्ट से निजी तौर पर सलह अवश्य ले नमस्कार स्वागत है आप सभी का आप देख रहें एस्ट्रो साइंस मैं हूँ आपके साथ अंजली और मेरे साथ है एस्ट्रो साइंटिस्ट गुरदेव जीडी वशश्य जी सर आपका स्वागत है कई लोगों को रात में ढंग से नीद नहीं आती है और आती भी है तो बुरे-बुरे सपनों के कारण उनकी नीद खुल जाती है अक्सर साप के सपने, भूत, प्रेट के सपने आते हैं या कुछ ऐसे सपने भी आते हैं जिसके चलते डर लगा रहता है हम आपको बताएंगे कि आखिर सपने आने के पीछे कारण क्या है और ये किस तरह से हमारी दिनचर्या के साथ जुड़ा हुआ है इसके साथ ही आपकी राश्ची के बारे में भी आपको गुरुदेव आज बताएंगे जो सबसे पहले कारिक्रम की शुरुआत करते हैं पहला सवाल ये है कि गुरुदेव जरा बताएंगे कि बुरे सपने आने के पीछे आखिर क्या कारण होता है सबसे पहले दर्शक ये जाना चाहते है बुरे सपनों का आना यानि कि शनी का जनम कुडली के अंदर खराब होना और खास और पे उसका संबंध द्रश्टी पांचवे घर पे होना खराब शनी की जब भी द्रश्टी पांचवे घर के उपर पड़ती है तो हमारी बुद्धी के अंदर डर बसा हुआ होता है और जब ये डर बसा हुआ होता है तो ये सूरे को खराब करता है सूरे के खराब होने का मनला confidence का खराब होना तो ऐसी अवसा के अंदर जो चीजे हम negative सोच के और सुन के बड़े हुए होते हैं वही हम अपने सपनों में लेकर क्याते हैं आप देखते हैं कि केई लोगों को ये अबास होता है कि आसपास में कोई भूत है या कोई साया है ये खराबशनी की ये हलात होते हैं केई लोगों को सपने के अंदर कोई जानवर डसते हुए उनके पीछे भागते हुए नजर आते हैं ये खराब शनी के कारण होता है और कई लोगों को अपने पीछे सांप भागता हुआ नजर आता है कईयों को सांप बहुत जादा नजर आते हैं कईयों को बहुत कोई तुफानी सुच्वेशन के अंदर फसे हुए नजर आते हैं ये जितनी भी अवस्था हैं ये खराब शनी की है और शनी खराब की चपेट के अंदर अगर कहीं चंदरमा भी आ गया यानि की खराब शनी की दरश्टी पांचवें पे तो है या पांचवें के अंदर स्वेम खराब शनी बैठा है और उसकी दरश्टी चंदरमा पे भी पड गुर्देव एक और सवाल है अगर सपने में हम किसी की मौत देखते हैं या खुद को मरता हुआ देखते हैं इसके पीछे क्या संकेत होता है है और अगर किसी की मृत्यू से जुड़े सपने आते हैं तो क्या उपाई करना चाहें सही माइने में कहते हैं कि अगर किसी की आप मृत्यू देखते हैं तो उसकी उमर लंबी हो जाते हैं लेकिन अगर आप किसी की नैच्छरल देख रहे हैं तो तो उमर लंबी होती है कि यह शुब संकेत में माला जाता है लेकिन अगर आप यह देखते हैं कि उसको किसी ने मार दिया और मारते हुए आपने उसके खून भीड अगर निकलते हुए देखा तो यह मंगल शनी के लड़ाई हो जाती है और यह शुब नहीं होती और ऐसी अवस्था में यह प्राब्लम उस रिश्यदार या उस जानकार की वज़ा से अपने जीवन को परभावित कर सकती है और वो क्या परभावित कर सकती है यह मंगल और शनी का खराब मेल होता है जिसके अंदर जिन चीजों को आपने डॉकमेंटिड नहीं किया है जिन चीजों की आपने लिखित नहीं करिया और उसके साथ में उस चीज को लेकर के काम है, लेन दिन है तो ऐसे में उस शक्त से आपको धोका मिलने वाला है और उस धोके के अंदर लड़ाई होकर के रिष्टा तूटने वाला है तो ऐसी अवस्था के अंदर अगर आप किसी की मृत्य देखते हैं उसके खून भी निकलते देखते हैं तो समय लीजिए उसके साथ बविश्य के अंदर विचार मिलने में दिक्कत आएगी तो ऐसी अवस्था के अंदर आपको अगर इस तरह का कोई सपना आए तो नौ दिन लगातार एक नारियल पूजा वाला, दस साबुद बदाम और दस छुवारे ले करके मंदिर के अंदर देने चाहिए ताकि ये बुरा सपना आपकी जिन्दगी में कोई बुराई ना लाप आए गुर्देव अगर सपने में पित्र आते हैं पित्रों का दिखना क्या संकेत करता है और ऐसी स्थिपी में क्या करना चाहिए पित्रों का भी इसी परकार से है कि वो तरप्त आए हैं आशीरवा देने आए हैं कुछ देने आए हैं या कुछ लेने आए हैं अगर वो तरप्त आए हैं आपको कुछ देने आए हैं या अशीरवा देने आए हैं तो ये चंदर्मा की बहुत ही शुब अवस्था है जिसके अंदर आप समझ लिजिए कि भविशे के अंदर अगर आप student है तो आपकी पड़ाई काम याब होने वाली है अगर आप कोई सीख रहे हैं तो बहुत अच्छी तरह से सीखने वाले हैं अगर आप कोई काम कर रहे हैं कोई वाहन करीना चाते हैं प्रॉपर्टी लेना चाते हैं घर के अंदर कोई शुब कारया करना चाते हैं तो वो आपका पूरी सम्रदी के साथ पूरा होने वाले है तो ऐसी वस्था के अंदर आपको जब ये शुब पित्र आएं तो आपको थोड़े से चावल मंदिर के अंदर दे करके पंडी जी के पाऊं होँ लगा करके वो भी अगर अशीरवा लेते और अपने पित्रों के नाम की सिर्फ अरदास ही प्रमात्मा को करवा देते हैं कुछ भी दे करके तो ये आपके लिए कई गुना और ज़्यादा फलित हो जाती है लेकिर अगर पित्र हमारे सपने में आए हैं और वो बार-बार कुछ मांग रहे हैं बार-बार कुछ इंडिकेट कर रहे हैं और बार-बार ये बता रहे है कि तेरा बुरा होना जा रहा है तो इसका मिलने चंदरमा खराब हो गया है और उस अवस्था के अंदर वो अत्रप्ती या चिंता के संकेत होते हैं तो ऐसी अवस्था के अंदर घर के अंदर अलेट होना चाहिए, उन दिनों के अंदर ज़रूरी काम रोक देने चाहिए, खास तोर पे पैसा खरच करके या प्रॉपर्टी का टांसवर इदर से उधर करना या खरिना ये इन चीजों को रोक देना चाहिए अब यहाँ पर दो चीजे बनती है, एक तो आप अपने काम पे पैसा लगाने लगे है या ज़रूरी चीजों के उपर इस्थों के उपर पैसा लगाने लगे है या शादी करने लगे है तो ऐसी ये वस्था पे थोड़ी देर के रुक लिए रुक जाए और चंदरमा की चीनी चावल ये लेकर के व्रद आश्रम ने दे करके पाओं हाद लगा करके अशीरवार लेना शुरू करें और हर महिने की अमावस को अपने पित्रों के लिए कुछ भी कच्चा या पका बना करके पंडितों को खिलाना समयगे और खास और पे करम कांडी जो हो जो मंद्र के अंदर पुजारी हों उनको खिलाना उनको देना ये हर महावस को करने लगेंगे तब ये पित्रत रफ्त होते हैं और अच्छा पनाता है और इसके अलावा ये व्रद आश्रम के अंदर देना वो भी शुब होगा और इसके साथ ही अगर अपने पित्रों के नाम का कोई गरीबों के अंदर बंढारा जिसके अंदर नमकीन, मीठा, तला हुआ ये तीनों ही चीजे हों ये कर देने से बुराइएं टलती हैं और ये संकेत के समझ करके आप अगर जरूरी चीजों को अभी रोक करके और जब दुबारा पित्र आ करके आपको अशीर्वा देने सब अब आप आएंगे, समय लीजिए अच्छा समय आया, वहां से अपने शुब कामों के शुरुवात करते हैं तो आपके लिए अतियोता है गुर्देव अगर हम सपने में भीड़ भार देखते हैं या कोई मांगलिक कार्या देखते हैं, क्या ये शुब होता है या शुब होता है सपना यानि की आपकी वो अवस्था जिसके अंदर मंगल और राहू यानि की आप बिस्तर के उपर सो रहे हैं तो यानि की केतु और उसके अंदर आपके विचार राहू और उसके अंदर मंगल कारया देखना मंगल राहू केतु की लड़ाई है इसी लिए कभी भी किसी की भी शादी सपने के अंदर देखना शुब नहीं माना जाता भीडबार अब भीडबार तो कही तरह की होती है अब वो धार्मिक सान की भीडबार है रोड़ की भीडबार है आपके घर के अंदर भीडबार है लेकिन किसी भी तरह की भीड़ भाड़ों वो राहू को ही इंडिकेट करती है लेकिन एक धार्मिक स्थान की भीड़ भाड़ को छोड़ कर के तो भीड धार्मिक स्थान को छोड़ कर कहीं की भी और मंगल कारे यानि कि शादी वगरा होना देखना ये मंगल राहु केतू इन तीनों की एक तरह की लड़ाई का ये संकेत होता तो ऐसी अवस्था में क्या करना चलिए ऐसी अवस्था के अंदर सबसे उत्तम है कि आप थोड़ा सा दूद और अनार एक, दो, तीन, चार अपनी समर्था के अनुसार मेरी तरफ से दस के लिए तो अनार और दूद ये आप मंदिर में लगातार कम से कम नौ दिन चड़ाए तो इस सपने का बुरापन वो खत्म होगा और हर रोज कुटे और कौवों को कुछ न कुछ खाने को दे कम से कम, कम से कम एक मीना समगे या तरताली सिन दे सबसे उत्तम एक मीना मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि उसमें 27 नकशतर गुम जाते है और तरताली सिन लाल किताब के अनुसार राशी गए ये सब कोई मिला के चार दिन फालतू मनाई जाते है तो ऐसी अवस्ता के अंदर बिटा तरताली सिन लिए करना इस बुराई से निजाद दिलाएगा वरना ये इंडिकेशन हो सकती है कि आपका मंगल खराब होने जा रहा है जिन्दगी के अंदर टेंशने बढ़ने जा रहे हैं और कोई न कोई बिमारी का संकेत भी ये घातक हो सकता है तो इसलिए इससे बचने के लिए ये उपाई करना बहुत ज़रूरी होता है और अब आगे बढ़ते हो और बात अपने स्पेशल एलिबेंट की करेंगे क्योंकि लगाता है हम सपनों की बात कर रहे हैं गुरुदेव तो ज़रा ये भी बताईए कि घर में वास्तू के अनुसार बैड की जो दिशा है या सोने की दिशा है वो क्या होनी चाहिए सोने की दिशा है दो ही प्रेफरेबल है और वो कौन सी है पस्चिम दिशा की तरफ सर करना और पूरव दिशा की तरफ हमारे सोते हुए नफ्मयाना उसके लिए कहा जाता है कि पूरव दिशा की तरफ से आने वाली हैल्डी हवाएं वो हमारे अंदर जाते हैं हमारी ऑक्सीजन के जरीए वो हमारे अंदर आते हैं हमारे दिमाग को शांत रखते हैं in और उस्त में और दिशा की तरफ सर करना और अत रदिशा की तरफ पाॉं करना ये बी जो योग है इसके अंदर उस्तर हर की तरफ से आनेवाली एक बहुत ही ऐसी हुआ जो हमारी याधास्ट को हमारे शरीर के अंदर बिमारियों को बचाने वाली एक healthy oxygen के सार हमारे अंदर जाती है और हमें बिमारियों से निजाद दिलाती है और हमारी यादाश्ट को बेतर करती है और चाहे पूरब दिशा की हवा हमारे अंदर जाए उत्तर दिशा की जाए ये दोनों ही हवाइं जब भी पुरवया और जब भी ये उत्तर दिशा की तरह से हवा चलती है यानि कि ठंडी मीठी हवा आती है पाड़ों की तरफ से ये दोनों ही हमारे जीवन को कंप्लीट करना अंदर बिमारियों को खत्म करने की ताकत देने का काम करती है ये दोनों तरफ की हवाए लेकिन जो लोग पूरव की तरफ दिशा करके सोते हैं सर करके सोते हैं और पस्चिम की तरफ पाउं करके सोते हैं उनको जोडों से संबंदी तकलिफे होती हैं हडियों से संबंदी तकलिफे होती हैं गुसे चेचड़े पन से संबंदी तकलिफे होती हैं ये सारी होंगी और साथ ही नजर की कमजोरी व दूसरा जो लोग दक्षिन की तरफ पाउंग करके सोते हैं उनके घर में लड़ाई जगडे कलेश पैदा होते हैं बच्चा पैदा करने की शमता कमजोरी होती है पेट खराब होता है और साथ ही आँखों की कमजोरी होती है और जैलस भावना अपने अंदर बढ़ती है क्यों जब और उत्तर की तरफ से जब भी हवाई चलती है उसके अंदर की हुई exercise भाग दोड आलवेज आपके शरीर के लिए अच्छा होती है क्योंकि उस वक्षिजन जितनी जड़ा आपके अंदर जाएगी आपके लिए उतनी ही शुफल दाए रहेगी और रोगों से बचाने वाली रहेगी तो इसलिए उत्तर और पूरब की तरफ समझे आप पाउं करके सो और दक्षिन और पस्चिम की तरफ सर करके सोना यही आपके भागे को शरीर को आपके दिमाग को अपनी युक्तियों को दुरुस करने के लिए सबसे उत्तम दिशाय मांग जाए तो इस वात का विशेश टूक से आप ध्यान रखे कि आपके बैड के दिशा सोने के दिशा क्या होनी चाहिए जो गुर्देव ने बताए उसे जरूर आप फॉलो करें अपने घरों में गुर्देव अगर सपने में बार-बार कोई जानवर दिख रहा हो या फिर सांप दिख रहा हो त तो इसका मतलब ये है कि विशे में आप कुछ भी एक अचानक एक करम ऐसा करेंगे जो आपको मालूमाल करेंगा लेकिन दुनियादारी के सुख देने के लिए अध्यात्मिक सुख के लिए दुनियादारी के सुख देने के लिए लेकिन अगर बार-बार आपको सांप नजर आता है बार-बार सिर्व निकलता है बिल में गुल जाता है या भागता है जानवर भी इसी तरह से आम जगा पे नजर आता है भागता है लेकिन आपको कुछ कह नहीं रहा तो ऐसी अवस् उसके लिए बार बार आपको परियास करने पड़ेंगे तो यह सपने के अंदर जानवर का दिखना और सांप का दिखना आपको उल्च्णों के अंदर उल्चा करके लखेगा तो ऐसी अवस्था के अंदर आपने शुना होगा कि हमारे बहुत सारे में da herd और वो हमारे संस्कारों पर भी बने है कि कव्वे को मिठी चूरी खिलाई जाती थी देसी घी और चीनी डालके या शक्कर डालके चूरी बनाई जाती है रोटी की और वो कव्वे को डाली जाती है तो ऐसी वस्ता में बुद्ध को और शनी को दुरूस करना बुद्ध और शनी का मिश्षित जो धर्ती पर पक्षी है वो है कव्वा तो कव्वे को मिठी चूरी खिलाना अपने आप में मंगल को दुरूस करना और शनी की बुराई को खत्म करना और बुद्ध को अच्छा करन ये एक combination बनता है तो उन दिनों के अंदर कववे को मीठी देशी घी की चूरी ज़रूर खिलानी चाहिए इसके साथ ही घर की पहली रोटी आदी गाएं को आदी से आदी कुटे को और आदी से आदी कववे को ये अगर अगर इनको आप ये अपने खुराक का निवाला दे करके चलते हैं और इनको अपने जीवन का हिसा बनाते हैं तो ये अपने पाप को त्याग देंगे और त्याग देंगे तो आपके परियास आपके करम वो सफल होने लगेंगे ये बे मतलब कि उलजने जीवन से दूर जाएंगी और आप काम गया भी पाएंगे बुर्देव अब एक आखरी सवाल है सपनों के बारे में बहुत सारी बातचीत हो गई लेकिन बुरे सपने ना आए इससे बचें और जल्दी से नीन आजाए बेट पर जाते ये मेरा अपना पर्सनल सवाल है उसके लिए क्या करना चाहिए बहुत अच्छा सवाल है ये और इस सवाल का जवाब देने के लिए इसलिए अच्छा लगेगा कारण ये कि बहुत सारी दुनिया तरस्त है जिनकी भी जनमकुली के अंदर राहू बारवे घर में बैठ जाए वो शनी को खराब कर देता है और जब शनी खराब होता है तो ऐसी अवस्ता के अंदर मंगल काम आता है और मीठी नीन्द का आलवेस कारण मंगल होता है और जिसका भी मंगल बारवे स्थान पर हो उस इंसान को बिस्तर पे जाते ही बहुत अच्छी नीद आती है और बिना सोच विचार के वो बड़े अराम से सो सकता है और लंबी नीद सो सकता है दूसरा जिसके मन के अंदर व्यथायन चलती है जो मन के अंदर से परिशान इंसान होता है और हर वक्त सोचने के आदत का हो उसको नीद नहीं आती है उसका चंदरमा डिस्टरॉब होता है तो ऐसी अवस्ता में करना क्या चाहिए अब ये चंदर और मंगल ये बनते कहा है हमारे शरीर के अंदर लगभग 70 परदिशत पानी है तो चंदरमा तो पूरे शरीर में है मंगल यानि की ये खून यानि की रेट सेल्स कहां बनते हैं रेट सेल्स बनते हैं हमारी थाई में यानि की हमारी कमर से लेके घुटनों के बीच का जितना ये मोटी जांग है ये वा और दूसरा अगर राहू का संबन्द है तो वो सोच विचार में इतना उल्जा देगा कि आप प्लानिंग बनाने में रहेंगे आपको नीन नहीं आएगी और तीसरा चंदरबा अगर खराब है तो मनो मन आप बहुत जला सोच करके उतावले होते रहेंगे जिसकी वेज़ से नीन नहीं आएगी तो यह तीन रिज़न है तो ऐसी वस्था के अंदर अपने बेड के की तकीये के खास तौर पर जो लिहाफ है उनको हल्के लाल रंग का करना पिंके शेड में ले ले लिजे लाल रंग ले लीजे और एक मंगल की प्रॉपर पूरी वस्थो यानि की लाल सूती कपड़ा उसके अंदर सौफ भरना और एक छोटा सा मुंगा पांसात रती का ले करके उसके अंदर डालना और तक्या बना लेना और तक्या बना करके जब उसे आप तक्या के अंदर रखते हैं तो राहू की शरारते ना होने के कारण और उस मूंगे की ताकत के कारण और सौफ की खश्बू के कारण आपको नीन बहुत अच्छी आने लगती है राहू आपके पास से दूर चला जाता है बेकार की सोचे दूर चले जाती है तो नीन बहुत अच्छी आती है दूसरी चंदरमा चंदर और मंगल को दोनों को अच्छा रखने के लिए हर मंगलवार को अगर दूद में आप हलवा बनाते हैं यानि कि सूजी को घी में भूनते हैं उसके अंदर पानी की जगा दूद डालते हैं और वो बना करके मंदिर चड़ा करके अगर आप बाढ़ते हैं तो इसे भी और या चावल मिश्री वैसे ही आरोज आप मंदिर में दिना शुरू कर देते हैं चंदरमा अच्छा होने लगता है तो नीदा ने लगती और तीसरा सबसे काबिल उपाए अगर आप दिन में दो बार सुबे और शाम पहले 10-10 बैठक बाल में 20-20 बैठक और इसी होते हैं तो नीद अपने आप बहुत अच्छी आने लगती है तो आपको अगर यह आप दोनों ही करेंगे और यह बैठक मार के अपनी थाई को मजबूत करके रेट सल को और पैदा करने वाली मशीनरी को जाला चालू करने वाला उपाई यह दोनों करते हैं तो आपकी नीद सोगी है अगर आप हमारे गुरुदेव से मिलना चाहते हैं उनका अपॉइंटमेंट चाहते हैं तो आप कॉल कर सकते हैं नमबर है 9999-0522 साथ ही अपनी और अपने परिवार से जोड़ी किसी भी समस्या का आप समधान चाहते हैं हर कश्ट हर तकीफ सराहत चाहते हैं तो आप एस्ट साइन्स तो जाना सुबे 8 बचे नमस्कार